दोस्तो आज के इस वीडियो में हम पर्यावन के लगवक सो प्रशनों पर चर्चा करेंगे ठीक है सभी लोग वीडियो को लाइक करेंगे सभी लोगों को वीडियो को लाइक करना है और जो भी साती न्यू है वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना बैल आइकन को जरूर दबाने के बाद आप पर आल कलेक करना है जिससे आल वीडियो की इन्फार्मेशन आप तक महुंचे ठीक है और सेल्प इस्टेडी के लासे इस व के पूरी प लेरिस्ट, बालवैकास, परीयावरण, शर्थ्यातादी सभी वीडियो देख सकते है ठीक है तो स्टाट करेंगे दोस्तों आज का है वीडियो मूलता है परिवार की कितने परकार होते हैं आपको आकार के आधार पर परिवार के परिकार बताना है प्रश. अग नाम से घूलता है य theor ओधार पर रिवार्म की किर्मांगी नहीं की थी तब आपका बिल्कु सई आंसर सोगा लन डिष्टी सढी ने ए дополнर लेंग के लंग विलता दांव नहीं, तै कि है नेक्ट है पत्तियों पर सिराव्व दारा बनाए गए जिजाइन को किस नाम से जाना जाता है पत्तियों पर सिराओं द्वारा बनाए गए जिजाइन को किस नाम से जाना जाता है प्रश्निक्रमांग तीन का उत्तर हमें बताना है तब आपका राइट आंसर क्या होगा सबी लोग उत्तर बताएंगे पत्तियों पर सिराओं द्वारा बनाए गए डिजाइन को क्या कहा जाता है तो आपका राइट आंसर होगा सिराविन्यास ठीक है सिराविन्यास अंगला है दोस्तो एन्ड वाय रोनेर सब्द किस भासा से दिया गया है प्रश्ण करमांग चार तब आपका विल्कुँ सही आंसर क्या होगा आंसर होगा फ्रेंच वासा से दिया गया है ठीक है अंगला कोस्चन है दोस्तो आपका चिपको आंदोलन की सुरुवात कब होई प्रश्ण करमांग पांच तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा चिपको आंदुलन की जो शुरुआत हुई 1993 में ठीक है 1993 आपका बिल्कु सही है किस बर्स एजेंडा 21 शुरू किया गया प्रशनिक रभांग 6 का उत्र बताना है तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा 1992 में ठीक है 1992 में किया गया अंगला कोच्चन ने ताप मिर्दा प्रिकास परियावना की किस घटक की अंत्र गताती है ताप मिर्दा प्रिकास किस घटक की अंत्र गताती है मिर्दा की तो प्रश्निक्रमांग 7 और आपका बिल्कुल सही आंसर क्या होगा आंसर होगा बहुत एक गटक के अंत्रगत आते हैं ठीके अंगला है कंगारू के वच्चे को क्या कहा जाता है प्रश्निक्रमांग 8 मुझतिक बिल्कु Chuck गया होगा जोई कंगारू की बच्चे को नहीं दोस्तों प्रकास अंस्टेया Day Buraki मुझतिक दोरा वातावण के कौन सी जो खैसैंने वो अफ्षोशित की जाती है मैं तो पाथ आध्मों के दोरा कौन सी ग्यस प्रकास तुस्तिक कियाओ प्रेस्टनि-क्रमांक 9 का ऑत्र बताना है और 9 का आपका आपका उत्र होगा कारबन डाइक्सएड ठीकर तो अवका बिलकु और आंट्वान के नाम से किस जाना जाता है प्रश्णी करमा की घ्यारा कि आपका तरह को बिल्कुस आत這邊 का जाना जाना है objective चिखको अंदुरन का मुक्स ने अन्य कहां प्रस्टने करमा का वाराös तो चिपकोवांदुर्ण का जो मोकत देशता वो बनों में पेड़ों की कटाई को रोगना ठीथ है पेड़ों की कटाई को रोगना ये मोकत देशता अंगला क्वेस्चन है दोश्टों आपका चे चकayoकर पोल्य वर्ग किसके द्वारा पहलते धूरंote में तेरा कि चेचक रेवीज पोलियो रोग किसके दौरा पहलते हैं है तब आपका बिल्कुस सही आंस्र क्या हो ज़गा बिसाणूं की द्ण बारा पहलते हैं ठीक है बोद ते नाइटोजन का βीओ किस रूप में करते हैं प्रशनिक्रमंट चउगदा का उत्रा है और जाता है आपको यह तब आपका बिल्कुस नाइक के लिद्रेग नाम से भी जाना जाता है तो रेडियो धर्मी प्रिदूशन को अन्य किस नाम से भी जाना जाता है तो रेडियो धर्मी प्रिदूशन को अन्य किस नाम से जाना जाता है तब आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा नापकी प्रिदूशन ठीक है नापकी प्रिदूशन के नाम से रूप भी जाना जाता है रेडियो धर्मी पदार्तों से कौन सी विक्राण उत्सरजित होती है फ्रश्चन किरमांक फ्रक्त ुं आपका विल्कु साही आंसर होगा अलफा वीटा गामा विक्राण ठीक है नेक्स्ट दोश्चों मनुस एक सामाजिक प्राणी है कतनी किसका का है प्रश्णिक्रमांग 17 का उत्रह में बताना है मनुस्त एक सामाजिक प्राणी है यह जो कथन है वह अरस्टूश आपका है कि नेक्स्टे बिश्टू परेटन दिवस कम मनाया जाता है कि गृप कर दो आपका राइटट अंशर क्या होब सत्वांस सितंबर को ठीक है ऐस चाल्टे अवर्टत इस रस्टमyas में प्रथम हैं तो आपको राइट अंसर क्या होको खाद स्रंकला में प्र्थम कौन है? पौधे. ठीक है? अनभी करनी ये संसादनों की तीन उधारना बताना है आपको. तो राईट आंसर क्या होगा? कोईला, पेट्टॉल, प्राकरते, गयस. ये अनभी करनी ये संसादनों की तीन उधारन न है. नेक्स्ट वसा का जल अपगटन किस एंजाइम द्वारा छोटी आंत में जो है होता है तो आपका राइट हो जाए लाइप पेज एंजाइम ठीक है अंगला है भूम अंडली ये ताप ब्रद्दी को क्या कहा जाता है प्रश्णिक्रमांक वाइज अग्रीन हाउस गैस कौन कौन सी है प्रश्णिक्रमांक 23 तो पार्वन डाई आक्साइड मैथीन मीथें किलोरो खिलोरो कार्वन और नाइट्रस आक्साइड ये क्या है ये greenhouse gas हैं ठीक है याद रख लेना ये पूची आती है अंगला प्रस्ट नहीं दोस्तो ब्रक्षों का अध्यन बिग्ञान की किस साखा के अंतरगत किया जाता है ब्रक्षों का अध्यन प्रस्ट निक्रमांग 24 तो ब्रक्षों का अध्ये की जाता है डेंड्रोटी में नेक्स्ट वर्णी स्व उर्णा का स्रोत क्या है प्रस्टिकिंस अंग्धर नपेशनेंहिंटीए ब्रश्टिकला विटामिन सी के स्रोत बताना है और उत्तरोंगा आवला संत्रा और नीवू यह विटामिन सी के तीन स्रोत हैं 2002 में प्रत्वी संभिनन कहा है उजित किया गया था 2002 में तब राइट आंसर है जोहांस बर्थ दक्षन अप्रिक्या ठीक है अंगला क्षच्चन है किस प्रकार की परसक्ते Appreciate t treat k cad star सी ऑन गलाए नेक्स्ट नेत्र हीनों को पढाने के लिए संपूल विशो में कौनसी जो है किस विधी का उप्यूक किया जाता किस प्रकार से नीत्र हीनों को पढाने के लिए तो बोल लीपी सभी को पता है ब्रेल लीपी का प्रयूप किया जाता है ट्वंटिनाइन का कुछ पक्छी हमारी तुल्ला में चार गुना आधिक दूरी तक देख सकते हैं वे पक्छी कौन कौन से हैं रस्ने क्रमांग तीस का उत्तर बताना है कि कुछ पक्षी रमारी तुल्ल में चार गोण आधिक दूरी तक देख सकती हैं ठीक है, अंगला question है, EBS संचेपण अर्थ में प्रियोग होता है, तो किस अर्थ में प्रियोग होता है, 31 का अंसर बताना है आपको, तब आपका बिल्कुस सही आंसर क्या होगा, Environmental Studies, ठीक है, अंगला question है, दोस्तु परिवार सिक्षा का कौन सा साधन है, ओफ्चारेक है या फिर अनौफ्चारेक, 32, तर बताना है, परिवार सिक्षा का कौन सा साधन है, तो तर सही हो जाएगा, अनौफ्चारेक साधन, ठीक है, अंगला है, अमलिय वर्षा का मुख कारना क्या है, अमलिय वर्षा का मुख कारना बताना है, परशनिकर मंग तेती, और राइट आंसर क्या होगा, अगर सेलफर डाई आकसाइड और नाइट्रस आकसाइड, ये मुख कारना माने जाते हैं, अमलिय वर्षा के, विस विस्सु प्रवासी पक्षी दिवस का मनाया जाता है, तब आपका विल्कु सही आंसर होगा, आठ माई को विस्सु प्रवासी पक्षी दिवस मनाया जाता है, डीपी टीका टीका किस रोग की बचाओ के लिए दिया जाता है, डीपी टीका टीका, यह दिया जाता है diptheria, diptheria की बचाओ के लिए dip ticket कर दिया जाता है enemy रोग किस तत्यू की कमी से होता है right answer क्या हुजागा लोहे की कमी से, enemy रोग होता है लोहे की कमी से which adds divas कम मनाये जाता है रश्न किरमांग 37 तब आपका बिल्कु सही आंसर क्या होगा एक दिसंबर को ठीक है अंगला यह बायू मंडल की उपरी परत को क्या कहा जाता है right answer होगा बहर मंडल ठीक है बायू मंडल की सबसे निचली परत को क्या कहा जाता है 39 का उत्तर सबसे निचली परत को कहा जाता है छोग मंडल बन्न जीव सरक्षन अधिरियम कब लागू हुआ बन्न जीव सरक्षन अधिरियम तब आपका बिलकुस सही आंसर होगा 1972 में नेक्स्ट है केंद्रिय परियावण इंजीनियरिंग अनुसंदान सस्तान कहा ज़ते थे परियावण इंजीनियरिंग अनुसंदान सस्तान कहा ज़ते थे 41 का आंसर बताना है आपको तो राइट आंसर क्या होगा नागपुर महरास्ट में मलेरिया का परजीवी है तो कौनसा है मलेरिया का परजीवी प्रश्निक्रमांग 42 और राइट आंसर होगा प्लाजमोडियम, मलेरिया का परजी भी होता है प्लाजमोडियम, ठीक है, भारत में राष्टी ए खाद सुरक्षा युजना कब लागु होई, भारत में, राइट आंसर क्या हो जाएगा 20 अगस्त 2013 को, परियाबन से सम्मंदिध पाज़ देख कि विकास की विकासवाल योजना ये किस वर्स अपनाई गई तो चवालीस का आपका विल्कोशवी आंजर होगा 1988 में कब अपनाई गई 1980 सिंगाला किस परकार की जड़का उधारान है 45 का उत्तरवताना है सिंगाला किस प्रकार की जड़का उधारण है तो right answer होजाएगा आपका सौांगी कारग सौांगी कारग जड़का उधारण है सिंहान हर्टी कल्चर में किसका सबाग लगाने जो है दिन किया जाता है प्रत्वी सम्मिलन रियोडी जैनेरियों में किस वर्स हुआ था? 47 का आंसर बताना है और राइट आसरोग उननीस तो वानवे में कब हुआ था उननीस तो वानवे Next है हल्दी अदरक तने का रूपांत्रन है जिसे क्या कहा जाता है? राइट आंसर होगा दोस्तों प्रिकंद क्या कहा जाता है? प्रिकंद उर्जा सनरक्षन दिवस का मनाया जाता है? तब आपका बिल्कु सही आंसर होगा 14 दिसंबर को उर्जा सनरक्षन दिवस भारत में उर्जा दक्षिता दिवरों द्वारा उर्जा सनरक्षन अदिनियम कब लागू किया गया? तो उर्जा सनरक्षन अदिनियम कब लागू किया गया? प्रश्न किरमांग 50 तो राइट आंसर होगा 2001 में ठीके? अंगला कोस्चेन है दोस्तो पेट्रोलियम सनरक्षन अनुसंधान असोसियेशन की इस्थापना होई वो 1978 में ठीके? जीव जो अपना वोजन स्वयम तैयार करते हैं कहलाते हैं क्या कहलाते हैं? 52 तब बिलकु सही है आंसर आपका स्वापोसक या फिर ऑटो ट्रॉप्स ठीके? जो अपना वोजन स्वयम तैयार करते हैं बादल, आंदी और बर्सा जैसे जो बायुमंडल ये घटना है घटत होती है तो कहां घटत होती है? तो 53 का आउसर हो जाएगा छोब मंडल में गटत होती है अंगला question है बरगत की पीड में किस प्रकार की जड़े पाई जाती है तरशने क्रमांग 54 बरगत की पीड में किस प्रकार की जड़े पाई जाती है तो आपका right answer होगा आओ इस तम बे जड़े ठीक है आओ इस तम बे जड़े पाई जाती है मॉन्टेरेल प्रोटोक। Kapaz सम्मंद्थ है 55 तो मॉन्टेरेल प्रोटोक। सम्मंद्थ है ओồi जुन ओजुन लेयर से वन सर्रक्ष्ण और उसके पृतप्रुटी जागरुपता को बढाने के लिए जो है अंतरराष्ट्री वन सर्रक्ष्ण दिवस कब मनायाidor जाता है तो अंतराश्टी वन सा रक्षन अदिवस कमना आए जाता है है राइट अजरूगा 21 मार्च को ठीक है 21 मार्च नागोया प्रोटोकाल 2010 और कार्टाजी ना प्रोटोकाल 2000 संबंदेत है तो यह संबंदेत है जेव वित्ता से अंगला कोशन लगातार प्रत्वी परतापमान व्रद्धी कहलाती है तो क्या कहलाती है 58 का अंसर लगातार प्रत्वी परतापमान व्रद्धी क्या कहलाती है 58 उत्तर हो जाएगा ग्लोबल वार्मिंग तिब्बत की सांगपो को भारत में किस नाम से जाना जाता है 59 का उत्तर बताना है और राइट अंसर होगा ब्रह्म्य पुत्र के नाम से जाना जाता है ठीक है पश्चमी घाट की रेगस्तान और सगन बनों की बीच संक्रमन कालीन छेत्र के लिए क्या कहा जाता है तब आपका राइट आंसर होगा अर्द सुस्क छेत्र क्या कहा जाता है अर्द सुस्क छेत्र पस्चमी घाट और पूर्वी घाट किस पहाड़ियों पर एक दूसरी से मिलते हैं तो वो पहारी कौनसी है जिसमें एक दूसरे से मिलते हैं पस्चमी घाट और पूर्वी घाट तो राइट आंसर है बिली गिली रंगा पहारिया अंगला कोस्चन देखने थे भारत के महान मैदान की सबसे बड़ी ये काई कौनसी है तो आपका बिल्कु सही आंसर हो का गंगा का मैदान नेक्स है स्वीडन में किस सनस्थान का आधर सभाग के है ब्रीजिंग साइंस अन्ड पॉलसी तो प्रश्णिक रोमा के 63 और 63 का सटाउर्खॉम परेया बना सनस्थान का बंजर भूमी को किर्सी भूमें बदलने के लिए क्या प्रियोग किया जाता है प्रस्निक रवांग 64 बंजर भूमी को किर्सी भूमें बदलने के लिए क्या प्रियोग किया जाता है तो राइट आसर होगा ग्रेडो निज ग्रोडे निज प्रियोग किया जाता है फिल्टर का उपियोग करके पानी को साप करने की प्रिकिरिया क्या कहलाती है फिल्टर का उपियोग करके पानी को साप करने की प्रिकिरिया है वो क्या कहलाती है तो राइट आंसर हो जाएगा सोधन क्या कहलाती सोधन नेक्स्ट दोस्तों फिल्टर का उपियो करके पानी से धूल वा अन्यकड़ों को अलग करने की प्रिकिदिया बिधी क्या कहलाती है फिल्टर का उपियो करके पानी से धूल और अन्यकड़ों को जो है अलग करने की जो बिधी है वो क्या कहलाती है निक्रमांग 66 और उत्रोग निस्पंदन क्या कहलाती है निस्पंदन के प्रत्यक परमाणों में कितने आक्सीजन कणा होते हैं राइट आंसर हो जाएगा 3 कितने होते आक्सीजन कणा 3 जननी सुरक्षा योजना कब शुरू की गई तब आपका बिल्कु सही आंसर है 2005 में विस्ट में परिवार नियोजन लागू करने वाला पहला देश कौन सा है परिवार नियोजन लागू करने वाला पहला देश बताना 69 का उत्तर तो विल्कु सही आंसर क्या होगा भारत में 1902 में यह भारत है विस्ट में परिवार नियोजन लागू करने वाला पहला देश और 1902 में यह लागू हुआ था ठीक है अंगला कोस्ट्य देख लेती राष्ट नियोजन के लिए परिवार नियोजन की मूल प्रासेंगिकता को मानता देने बाला पहला भारती राज कौन सा है तो वो है दूस्तों तमे लाडू ठीक है परिवार नियोजन बीमा योजना कब सुरू की गई उत्तर हो जाएगा 2005 में परिवार नियोजन बीमा योजना किस सेकाई में द्वहनी मापी जाती है 72 का आंसर बताना है ततरा महा आज ओमने चला आख का यह कुं वहिफिः तब आपका राइड आंसर क्या हो जाएगा डेसी बल इसीवल में ठीक है वालत ने मांत्रील प्रोटॉकाल पर अस्टाक्षर कव किया थे प्रष्ण निकरमांक 73 का उत्तर बताना है और राइड राइट आंसर होगा 1990 में 1TL प्रोटोकॉल पर अस्ताक्षर किये थे बारत ने बन्य जी उस अरक्ष्ण की छेत्र में आदाम साहस देखाने वाले को कौन सा प्रुष्कार दिया जाता है प्रश्ण करमांग 74 तो राइट आंसर होगा अम्रता देवी विश्णोई पुरुष्कार ठीक है अम्रता देवी विश्णोई पुरुष्कार दच्ची गाम राष्टी उध्यान कहां है दच्ची गाम राष्टी उध्यान तबाक उत्तरों का जम्मू कस्मीर में, कहां पर है जम्मू कस्मीर सेर की पूँचवाला मकाउ किस वन्यजीव रिजर्ब में पाये जाता है सेर की पूँचवाला मकाउ तो वो पाये जाता है दोस्तों नील गिरी में, कहां पर नील गिरी बोरी बन्य जीव अभ्यारण किस प्रदेश में हैं बोरी बन्य जीव अभ्यारण तो 77 का उत्र हो जाएगा मद्ध प्रदेश में कहां पर मद्ध प्रदेश नेक्स्ट प्रेस ने जलवायू परिवर्थन एक्षन प्लान पर काम करने वाला भारत का पहला राज कौन सा है जलवायू परिवर्थन एक्षन प्लान पर काम करने वाला तो आपका राइट आंसर होगा दिल्ली ठीक है पारस्थितिक टास्क फोर्स का गठन कब हुआ, 79, पारस्थितिक टास्क फोर्स का गठन कब हुआ, तब आपका बिल्कुँ सही आंसर होगा, 1982 में, क्योटो प्रोटोकाल के नुशार ग्रीन हाउस गयसों की संख्या कितनी है, क्योटो प्रोटोकाल के नुशार बताना है आप आपको ग्रीन हाउज जो गेसे हैं इनकी संक्या कितनी है तब आपका बिल्कुछ सही आंसर होगा छे छे जलवास करवन डाइकसाइड मेथ हैं हाइड्रो फिलोरो करवन ठीक है और यहां पर किलोरो फिलोरो करवन और ओजियन ठीक है अंगला है दोस्तु आपका प्रस्टने Global Warming की सांभावताम आपने के लिए किस गयस का प्रियोग किया जाता है Global Warming की सांभावताम आपने के लिए तो किस गयस का प्रियोग किया जाता है राइट आंसर आपका होगा Carbon Dioxide का ठीक है Green Climate Fund Set करने के लिए UNFCCC Convention कहा हुआ Green Climate and Fund Set करने के लिए तो आपका right answer होगा वाली इंडोनेसिया में परेयावरण ब्युभारखता सब्द किसने गड़ा तो किसने गड़ा परेयावरण ब्युभारखता सब्द तब आपका बिल्कु सही answer है गुरायन नाटरने पहली बार प्रत्थवी दिबस कम मनाया गया 84 का अंसर बताना है आपको, पहली बार प्रतिवी दिवस कम बनाया गया, तब आपका बिल्गुस सही अंसर होगा, वाई सप्रेल उनी सो सत्तर को, ठीक है, अंगला क्वेशन पार्ष्टिकी तंत्र का नर्माण किंदो घटकों से होता है, तो 85 का अंसर है जैवेक और जैवेक घटक, ठीक है, पार्ष्टिकी तंत्र का नर्माण किंदो घटकों के से होता है, तो जैवेक और जैवेक, जैवेक घटक कौन-कौन से होते हैं, तक आपका बिलकुस है उत्थपादक को बोक्ता और अपगटक, ये क्या होती है, जैवेक घटक होते हैं, और उत्थपादक कहलाती हैं, तोब कहलाती है, पेड़-पो्धी, ये क्या कहलाती है? उत्थपादक. गास इस्तल की खादिस रंकला पांच इस्तर का सही क्रम बताना है आपको गास इस्तल की खादिस रंकला के जो पांच इस्तर है वो सही बताना है तो उनका सही क्रम क्या हो जाएगा पांच इस्तर का गास, टिड़ा, मेंड़क, साप और मोल ये गहां सेस्तल की खादर संकला है अंगला कोश्चन ने गाय, बैंस, बक्री, चुहा, खरगोश, कीट, उपभोक्ता की किस त्रणी में आते हैं 89 का उत्र बताना है तो आपका राइट आंसर होगा प्रथम उपभोक्ता नेक्स्ट लॉम्डी, भेडिया और मेंडाक, विल्ली, आदी उपभोक्ता की किस त्रणी में आते हैं तो ये आते हैं दुतियोप भोक्ता अंगला पास्तिक तंत्र में अजयवे गटक की परकार है तो अजयवे गटक की जो परकार हैं वो कौन है यह अजयवे गटक की प्रकार होते हैं अंगला है जेओघट को प्राकर्ते काप्धाउं संसादनों की उपलब देता काध्यन किस विषय में किया जाता है तो वो विसाय है, भूगोल विसाय Next पारस्तित्की प्रामिट की प्रकार है तो कौन-कौन से हैं उर्जा का प्रामिट, जिव संख्या का प्रामिट और जिव भार का प्रामिट ये पारस्तित्क प्रामिट की प्रकार होते हैं उर्जा प्रवाह का निश्चित क्रम क्या है? उर्जा प्रवाह का निश्चित क्रम बताना है? और राइट आंसर है उत्पादक, साकाहारी और मा साहारी. तो हम पोशी गटक के सदस्यों को कहते हैं तो क्या कहते हैं 95 का उत्तर तो हम पोशी गटक के सदस्यों को कहा जाता है उत्पादर सरवादे किस्थाई पार्ष्टिक तंत्र कौन सा है तो वो तंत्र कौन सा है महा सागरी पार्ष्टिक तंत्र अंगला क्वेश्चिन ने खाथ स्रंकला की अब धारणा को सरप्रतम प्रस्तुत करने वाले जो बिद्वान है वो कौन है तब आपका बिल्कुस सही आंसर वो C.L. इल्टन ने ठीक है C.L. जीवमंडल में उर्जा का प्रवाय होता है 98 का अंसर तब आपका बिल्कुस सीधा होता जीवमंडल में उर्जा का प्रवाज होता बिल्कुस सीधा हरे पौदि किसकी उपस्तिती में बोजन बनाते है प्रश्निक्रमांक 99 हरे पौदि किसकी उपस्तिती में बोजन बनाते है तो वो बनाती किलो रोफिल की उपस्तिती में ठीक है लाइक एंड कवाक और सेवाल का संबन्द है यह उधारन है तो किस प्रकार का उधारन है तो वो धार्न काय का सहजी भी जागा ठीक है तो दोस्तों यहाँ पर हमने 100 प्रशनों पर चर्चा की जो कि आपकी बहुत ही महत्पून है गरीट 3 के लिए, रीट के लिए और CTT एक्जाम के लिए ठीक है तो इंस्टाग्राम में फोलो करें सुमिच जैन सेल्फ स्टेटी क्लासेज वाट्सेप नमर आपको दिया है ठीक है यूटूब पर सेल्फ स्टेटी क्लासेज सर्च करें और फेस्बुक पर सर्च करें सुमिच जैन झाल से तनाही, झाइ!